है आपको एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो भैया आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं South Africa versus West Indies second T twenty जो कि खेला जाएगा सेंचुरियन में। तो इस मैच की आपको पूरी डिटेल्स दूंगा। देखो डिटेल्स कौन सी दूंगा, ऐसा नहीं कि मैं स्टैट्स ही बताता रहूँगा भाई ये है इस प्लेयर का, ये है इसने इसको इतनी बार आउट किया, भाई कुछ नहीं होता उससे, ठीक है। हाँ मैटर करता है, आप थोड़ा आइडिया मिल सकता है उससे, लेकिन होता क्या है देखो भाई क्रिकेट है, ठीक है, क्रिकेट में कुछ भी हो सकता है, कभी कोई ऐसा नहीं है कि स्टैट के अकॉर्डिंग होगा। हाँ लेकिन होता क्या है कि उस चीज़ से आपको आइडिया मिल जाता है। स्टैट्स आपको कहीं से भी मिल जाएंगे, बहुत ही आसान है स्टैट्स निकालना, ठीक है। तो स्टैट्स पे टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हम आपको बताएंगे कुछ ट्रिक्स और टिप्स और कौन से कॉम्बिनेशंस बना सकते हो, कौन से प्लेयर्स को ले सकते हो, ठीक है, ताकि आपकी टीम थोड़ी अच्छी बने और आप अच्छा खासा अमाउंट विन कर सके। तो चलो बिना कुछ टाइम वेस्ट किए हम शुरू करते हैं। स्टार्ट करने से पहले बता दूं, देखो भाई फाइनल टीम है जो हम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक कहाँ से मिलेगा, तो लिंक मिलेगा आपको हमारे डिस्क्रिप्शन से, ठीक है, या तो आपको मिलेगा हमारे कमेंट बॉक्स में से। तो आप वहाँ से लिंक पे क्लिक कीजिए, लिंक लिंक से ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम चैनल, ठीक है। तो वहीं पर आपको फाइनल टीम और छः ग्रैंड लीग की टीम्स भी वहीं पर दूंगा, तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लीजिए, बाकी मैचेस भी वहीं पर कवर करूँगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। तो चलो स्टार्ट करते हैं, ठीक है, वेन्यू एंड पिच इन्फो से। तो भाई कौन से स्टेडियम में खेला जा रहा है, जैसे सेंचुरियन में खेला जा रहा है, मतलब साउथ अफ्रीका का होम ग्राउंड, ठीक है। तो पिच रिपोर्ट में देखो भाई पिच में क्या कहते हैं, तो ये जो सेंचुरियन की पिच है ना, तो ये बहुत ही तेज़ है, मतलब साउथ अफ्रीका के हिसाब से जो साउथ अफ्रीका में ग्राउंड्स है, पिचेज है, तो one of the quickest pitch है वहाँ पे, ठीक है, क्विकेस्ट विकेट है। तो आपको यहाँ पे क्या मिल सकता है, देखो बैट्समैन के बैट पे नाइसली बॉल आएगी, ठीक है, तो बैट्समैन को काफ़ी अपॉर्चुनिटी मिलेगी स्कोर करने की। तो उसके बाद जो स्पिनर्स हैं उनका सीधा सीधा गेंद आएगा, ठीक है, ज़्यादा कुछ स्पिनर्स के लिए हेल्पफुल नहीं है, तो स्पिनर्स को आप ज़्यादा मतलब निगलेक्ट करके चल सकते हो, ठीक है। और बैट्समैन और फास्ट बॉलर्स पे आप थोड़ा फोकस कर सकते हो, स्पेशली जो फास्ट बॉलर्स जो थोड़े अच्छे स्लोअर्स और कटर्स बॉल डालता हो उनको बेनिफिट मिल सकता है, ठीक है। तो चलो आगे चलते हैं। टी ट्वेंटी स्टैट्स देखोगे तो बारह मैचेस खेले चुके खेले जा चुके हैं यहाँ पे। बैटिंग फर्स्ट ने सात जीते हैं, बैटिंग सेकंड ने पाँच जीते हैं, ठीक है। लास्ट मैच है जो उसका, उसमें वेस्ट इंडीज़ ने चेज़ करा था, ठीक है। तो ज़्यादा फ़र्क नहीं है, सात पाँच का ही है, लेकिन हाँ बैटिंग फर्स्ट में थोड़ा एडवांटेज दिख रहा है। बाकी देखते हैं स्कोरिंग पैटर्न क्या रहा है। देखो तीन डेढ़ सौ के नीचे सिर्फ तीन बार बना है, और डेढ़ सौ के प्लस देखोगे ना तो टोटल में देखोगे दो तीन पाँच और नौ, नौ बार बना डेढ़ सौ के प्लस स्कोर। उसमें भी भाई अगर आप देखोगे एक सौ सत्तर के ऊपर तीन और चार, सात बार एक सौ सत्तर के ऊपर बना है, ठीक है, एक सौ नब्बे के ऊपर बना चार बार। तो हाई स्कोरिंग मैच हो सकता है, आप बैट्समैन लेके चल सकते हो, और दोनों टीमें ताबड़ बैट्समैन है भाई, बहुत ही अच्छे और तगड़े बैट्समैन है, ठीक है। आपको एक दो सौ बीस वाला मैच भी दिख सकता है अगर अच्छा दिन रहा बैटिंग का, ठीक है। तो चलो लास्ट मैच में जो लास्ट मैच हुआ, साउथ अफ्रीका ने बैटिंग फर्स्ट करते ग्यारह ओवर का मैच हुआ था ड्यू टू रेन, ठीक है। ग्यारह ओवर में एक सौ इकतीस रन बनाए आठ विकेट के नुकसान पे, और वेस्ट इंडीज़ ने चेज कर लिया दस पॉइंट तीन ओवर में एक सौ बत्तीस रन सात विकेट दिखे, ठीक है। वेस्ट इंडीज़ जीत चुकी थी तीन विकेट से। तो विकेट्स ब्रेक डाउन देख सकते हैं किसने कितने विकेट लिए।
ठीक है तो स्पिनर्स ने लिए फ़र्स्ट इनिंग में एक विकेट, पेसर्स ने छः, सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स ने दो लिए और पेसर्स ने चार। टोटल देखोगे तो तीन स्पिनर्स ने लिए दस गए यहाँ पे पेसर्स के नाम पे। तो आपको जैसा कि बताया स्पिनर्स के लिए ज़्यादा कुछ नहीं है, पेसर्स के लिए है, लेकिन पिटाई सब बॉलर्स की हुई, देख सकते हो भाई स्कोर आप ऊपर देख ही सकते हो कितना स्कोर बना, ठीक है, पिटाई सब बॉलर्स की हुई है। तो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन और देख लेते हैं लास्ट मैच का क्या स्कोर था। तो भाई क्विंटन डी कॉक पहली बॉल पे आउट हो गई थी, अकील हुसैन को यहाँ पे स्लॉग मारने की ट्राई कर रहे थे, टॉप एज लगा तो ज़्यादा कुछ कर नहीं पाए। चलो देखो, ठीक है, क्विंटन डी कॉक ने एक किया, उसके साथ रीजा हेंड्रिक्स आए थे ओपनिंग, काफ़ी अच्छी बैटिंग करी, बारह बॉल ही, लेकिन छोटी इनिंग थी, इक्कीस रन किए, अच्छी बैटिंग कर रहे थे, अच्छे क्लासिक प्लेयर हैं, अच्छे क्लासिक और अच्छे ताबड़तोड़ प्लेयर हैं, ठीक है, आपके लिए एक अच्छी पिक हो सकती है। उसके बाद रिले रोसो है, सात बॉल में दस करे, एडन मार्करम है नौ बॉल में चौदह करे, इनका ज़्यादा टच में नहीं दिखे मुझे एडन मार्करम। उसके बाद डेविड मिलर भाई वर्ल्ड क्लास बेस्ट बैट्समैन चल रहा है यार, बहुत ही अच्छी ताबड़तोड़ बैटिंग कर रहा है, हर मैच में स्कोर, हर मैच में तेज़ खेल के स्कोर, ठीक है, डेविड मिलर है, लेकिन ध्यान दीजिए आते कहाँ पे, पाँचवें नंबर पे, तो ज़रूरी नहीं है इनको हर मैच में इतनी बॉल्स खेलने को मिले। उसके बाद हेनरिच क्लासन दो बॉल में एक ही कर पाए। When Parnell ने यहाँ पे चार रन के साथ में जीरो विकेट थी, एक पॉइंट तीन ओवर में पच्चीस रन दिए। उसके बाद सीजांदा मगाला यहाँ पे पाँच बॉल में अट्ठारह रन बनाए इन्होंने, काफ़ी ताबड़तोड़ पारी के लिए, और तीन विकेट लिए दो ओवर्स में इक्कीस रन देके, तो एक अच्छी पिक हो सकते हैं आपके लिए मगाला, ठीक है। बिजॉन फॉर्चून है, उसके बाद लेफ्ट आर्म गेंदबाज, दो बॉल में चार रन और एक विकेट ली, दो ओवर में बयालीस रन दिए, तो देख सकते हो स्पिनर है भाई, क्या इनकी पिटाई हुई, काफ़ी पिटाई हुई, ठीक है। उसके बाद एनरिक नॉकी है, ठीक है, तो इन्होंने एक विकेट निकाला सत्रह रन देके, ये शायद चार ओवर मैंने गलती से लिख दिया, एक मिनट, हाँ, तो एनरिक नॉक ने तीन ओवर में सत्रह रन दिए, सिर्फ एक विकेट निकाला, तो एनरिक नॉक एक आपके लिए अच्छी पिक हो सकते हैं, अच्छे तेज़ तरार गेंदबाज हैं। तबरेज़ शमसी हैं, लेफ्ट आर्म चाइना मैन, दो विकेट निकाले दो ओवर में सताईस रन देके, एक ये अच्छी पिक रह सकती हैं। ओपनिंग बॉलर्स कौन से आपको देख सकते हैं, एनरिक नॉकिया और Wayne Parnell मोस्टली, या तो बी फॉर्चून से भी स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि भाई लेफ्ट आर्म से स्टार्ट करने का ट्रेंड है टी ट्वेंटी में, स्पिनर से स्टार्ट काफ़ी बंदे करते हैं, ठीक है, लेफ्ट आर्म से। तो डेथ बॉलर्स में वेन पार्नल कर रहे हैं, एनरिक नॉकिया के साथ सिदादा मगाला कर सकते हैं, ठीक है। और आगे चलते हैं वेस्ट इंडीज़ की बात, ठीक है। वेस्ट इंडीज़ में भाई देखोगे एक से एक ताबड़तोड़ प्लेयर है यार, बैटिंग तो मतलब भाई कतई जहर बैटिंग है यार इनकी, मैं देख देख के हैरान हो गया भाई, कितने कितने अच्छे अच्छे तगड़े तगड़े प्लेयर हैं, ठीक है। तो ब्रैंडन किंग बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं, अगर आपने वो जो विंसी टी टेन होते हैं, सी पी एल होती है, ठीक है, और भी दो तीन लीग होती हैं वेस्ट इंडीज़ में, तो अगर वो आपने फॉलो करे हैं, इंटरनेशनल भी बोल रहा हूँ, इंटरनेशनल में भी क्लासिक बैट्समैन, ठीक है, तो बहुत ही क्लास प्लेयर हैं एक ब्रैंडन किंग और बहुत ही ताबड़तोड़ प्लेयर हैं, अच्छी हिटिंग कर सकते हैं, अच्छी क्लासिक प्लेयर है, तो आपके लिए ब्रैंडन किंग एक मस्ट have pick होनी चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, बहुत ही अच्छी पिक है ग्रैंड लीग में, कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर लिए, ठीक है।
उसके बाद है आपके पास काइल मेयर्स, ठीक है, ये एक ताबड़तोड़ प्लेयर है यार, स्ट्रॉन्ग प्लेयर है, ठीक है, थोड़े भारी भरकम जैसे होते हैं पावर हीटर, तो वैसा प्लेयर है। जॉनसन चार्ल्स काफ़ी क्लासिक प्लेयर्स हैं ये भी, जॉनसन चार्ल्स और ब्रैंडन किंग एक तरह के ही कह सकते हो प्लेयर हैं। जॉनसन चार्ल्स काफ़ी मारते भी हैं अच्छा, ठीक है, ये भी अच्छी पिक हो सकते हैं। उसके बाद निकोलस पूरन आप सबको पता ही है भाई, बहुत ही तगड़ा बंदा है। रोवमैन पॉवेल है कैप्टन वेस्ट इंडीज़ के, बहुत ही अच्छे भाई हार्ड हिटर हैं, बहुत ही अच्छे यार। आप देख सकते हो जैसे अपना होता था एंड्रे रसल था ना, उसका उसका ही उसके जैसा ही है, ठीक है, बहुत ही अच्छी हिटिंग करता है। रोमेरियो शेफर्ड है, इन्होंने एक विकेट निकाली दो ओवर में बीस रन देके, साथ में तीन रन। ऑडियन स्मिथ आपको पता ही होगा ये कौन है, यहाँ पे पंजाब को इन्होंने मैच हराया था, पाँच छक्के खाए थे, वही प्लेयर है, ठीक है। ऑडियन स्मिथ नहीं, वो कोटरल ने खाए थे, ऑडियन स्मिथ ने इस बार शायद पता नहीं कितने खाए थे यार, मुझे याद नहीं, लास्ट सीजन में ही मैच हराया था। हार्ड हीटर है, आपको डेथ ओवर में गेंदबाजी करते दिख सकते हैं, तो एक अच्छी पिक हो सकती है। अकील हुसैन है, लेफ्ट आर्म गेंदबाज, दो ओवर में अट्ठाईस रन, ये भी महंगे साबित हुए, जैसा कि मैंने बताया स्पिनर्स के लिए कुछ ज़्यादा नहीं है। एक विकेट वो थी क्विंटन डीकॉक की पहली बॉल पे, ठीक है, खड़ी हो गई थी। रोस्टन चेज है, ये एक तरह के वेस्ट प्लेयर ही हैं भाई, चलो शायद इस मैच में ना भी खेलें, हो सकता है। और शेल्डन कोटरेल है, दो विकेट लिए, इकतीस रन देके तीन ओवर में, काफ़ी अच्छे बॉलिंग इन, इनकी रही का, ठीक है। अल्जारी जोसेफ काफ़ी तेज़ गेंदबाज है, इक्कीस रन दिए दो ओवर में, तो ये वेस्ट इंडीज़ की हो गया, ठीक है। तो आगे चलते हैं, ओपनिंग बॉलर्स इनके अल्जारी जोसेफ डाल सकते हैं, साथ में अकील हुसैन अगर स्पिनर से स्टार्ट करेंगे, वरना शेल्डन कोटरल साथ में। डेथ बॉलर्स में ऑडियन स्मिथ है, रोमारियो शेफर्ड, शेल्डन कोटरल, इनमें से दो कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थे भाई स्टैट्स हो गए, ज़्यादा मैंने स्टैट्स को स्टैट्स में आपको उलझाया नहीं, तो अभी डायरेक्टली ले चलता हूँ आपको ड्रीम इलेवन पे, तो वहीं पे बताता हूँ आपको कैसे टीम्स बनानी है। तो भाई आगे चलने से पहले आपको बता दूं Vision 11 के बारे में आपने सुना ही होगा, बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है। यहाँ पे आप देख सकते हो ग्रैंड लीग भी भाई मस्त मस्त ग्रैंड लीग है, एक लाख की ग्रैंड लीग है। आपको करना क्या, आप ग्रैंड लीग उधर खेलते हो ना, इस पे भी आ जाओ, इस पे खेलना चालू कर दो, ठीक है। नीचे देखोगे तो एंट्री फीस, भाई एंट्री फीस तो बहुत ही कम है यार इस एप्लीकेशन पे, तो यहीं पे आप खेलना चालू कीजिए, आपको बहुत ही अच्छा बेनिफिट मिलेगा। अभी के अभी आइए यहीं पे डाउनलोड कर लीजिए, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। रेफर कोड आपको डालना है Vision 11 पे, dream D R E A M to win, dream to win, ये रेफर कोड डालना आपको तीन सौ रुपये पाँच सौ रुपये तक का बोनस फ्री में मिल जाएगा, तो उसको यूज़ करके आप खेल सकते हो, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं सीधा टीम पे। तो भाई टीम की बात कर लेते हैं, ठीक है। मैंने ये टीम बनाई है, आप देख सकते हो, ठीक है। तो देखिए क्विंटन डी कॉक को लिए मैंने, जॉनसन चार्ल्स को लिए, दोनों ही क्लासिक प्लेयर्स हैं, ठीक है, वेस्ट इंडीज़ के और साउथ अफ्रीका के एक एक विकेट कीपर। तो उसके बाद मैंने लिया डेविड मिलर को, यहाँ पे डेविड मिलर को ड्रॉप भी कर सकते हो और इनकी जगह एस मगाला के साथ जा सकते हो, जो कि अच्छे एक विकेट टेकर ऑप्शन हो सकते हैं, या तो आप बैट्समैन के साथ भी जा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे रिले रोसो के लिए, ब्रैंडन किंग को लिए, जिनको मैंने वाइस कैप्टन बनाया, वाइस कैप्टन के option Johnson Charles, Rovman Powell भी एक अच्छे ऑप्शन है। काइल मेयर्स को लिए ओपन करेंगे, रीजा हेंड्रिक्स काफ़ी क्लासिक प्लेयर है।
या आप डेविड मिलर की जगह एडन मार्करम के साथ भी जा सकते हो, ठीक है। उसके साथ, उसके बाद मैंने लिया एल्जारी जोसेफ को, शेल्डन कोट्रेल को और एनरिक नोकिया को। तो भाई बॉलिंग में देखो फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम डिपेंड करेगी टॉस पे कौन सी टीम बैटिंग कर रही है, कौन सी बॉलिंग कर रही है, तो उस पर ही निर्भर करेगा कि कौन से प्लेयर को मुझे लेना है, कौन से को वाइस कैप्टन, कौन से को कैप्टन बनाना है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आपको मिल जाएगी हमारी टीम फाइनल। तो आपको एक अभी ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन बता देता हूँ कैसे बना सकते हो। तो देखो भाई यहाँ पे विकेट कीपिंग ऑप्शन में देखोगे तो आपके पास ऑप्शंस कौन से, चारों ही खेलेंगे, ठीक है। दो यहाँ पे आपको साउथ अफ्रीका के, दो दिख जाएंगे वेस्ट इंडीज़ के। तो कैप्टन वाइस कैप्टन के मेन ऑप्शन हैं जो क्विंटन डिकॉक और जॉनसन चार्ल्स, निकोलस पूरन, ठीक है। तो ये है हेनरिक क्लासन को आप सिर्फ रख सकते हो टीम में, एक ऐसी टीम बना के जिसमें आप टॉप ऑर्डर फेल करो साउथ अफ्रीका का, वैसी अगर कॉम्बिनेशन बनाते हो तो उसमें हेनरिक क्लासन को वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, ठीक है। तो देखो क्विंटन डिकॉक भाई पिछले मैच में पहली बॉल पे आउट हो गए, तो आज में, आज के मैच में बड़ा धमाका कर सकते हैं। तो क्विंटन डिकॉक मेरी एक ग्रैंड लीग की स्पेशल पिक है, मैं तीन चार टीम में कैप्टन बनाने वाला हूँ इनको, तो आप इनको ट्राई कर सकते हो। उसके बाद जॉनसन चार्ल्स, ठीक है, सिर्फ 46% लोगों ने सेलेक्ट किया, पिछले मैच में भी अच्छा खेले, बहुत ही क्लासिक प्लेयर हैं, बहुत ही हार्ड हिटर भी प्लेयर हैं, आप इनको रख सकते हो अपनी ग्रैंड लीग टीम में। मैं इनको भी कैप्टन वाइस कैप्टन ज़रूर से ट्राई करने वाला हूँ, ठीक है। तो निकोलस पूरन का तो आपको पता है। बैटिंग सेक्शन में आते हैं डेविड मिलर, भाई डेविड मिलर को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, आपको पता ही है काफ़ी लोगों ने ट्राई करा होगा। लेकिन नीचे आते हैं रिले रोसो, ये भी एक ऐसे प्लेयर हैं भाई दिन में अपने दिन पे सौ की पारी भी खेल सकते हैं टी ट्वेंटी में, तो इनको भी ट्राई कर सकते हो। ब्रैंडन किंग आपके लिए एक अच्छी ऑप्शन है, कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर लो ग्रैंड लीग में, ज़्यादा लोग कैप्टन वाइस कैप्टन के साथ नहीं आएंगे, स्मॉल लीग में भी जा सकते हो, ठीक है। उसके बाद रीजा हेंड्रिक्स, ये आपके लिए एक ट्रम्प पिक हो सकती है ग्रैंड लीग की, ग्रैंड लीग की ट्रम्प पिक हो सकती है, सिर्फ 43% लोगों ने सेलेक्ट किया है, जबकि बहुत ही एक क्लासिक प्लेयर है और बहुत ही अच्छे प्लेयर है, आपको अच्छा स्कोर करके दे सकते हो। उसके बाद आपके पास एडन मार्करम है, इनको आप ड्रॉप करके चल सकते हो। मुझे यार लास्ट मैच में ज़्यादा टच में नहीं दिखे, लेकिन कैप्टन है और क्लासिक प्लेयर है, कभी भी कम बैक कर सकते हैं। रोमारियो शेफर्ड है, बॉलिंग भी करते हैं, बैटिंग भी। काइल मेयर्स आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन का ऑप्शन ग्रैंड लीग में। उसके बाद नीचे कुछ ज़्यादा है नहीं। बॉलिंग में आपको बताऊं तो बॉलिंग में भाई काफ़ी अच्छे ऑप्शन हैं आपके पास। आ, सबसे ज़्यादा मुझे ऑप्शन लग रहा है वेन पार्नेल का, और वेन पार्नेल को आप ज़रूर से ट्राई कर सकते हो क्योंकि डेथ में भी गेंदबाजी करेंगे, नई नई बॉल से भी गेंदबाजी करेंगे, एक अच्छे लेफ्ट आर्म गेंदबाज हैं, एक्सपीरियंस्ड गेंदबाज हैं, आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद आपको बाकी देखो फाइनल टीम्स और ग्रैंड लीग की टीम्स को तो आपको मैं ड्रीम सॉरी अपने टेलीग्राम चैनल पे दे ही दूंगा, तो आपको वहीं से आ, मिल जाएंगी टीम, वहीं पे आपको ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन कैसे करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, तो वहीं से आपको ज्वाइन कर लेना। तो भाई अगर वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना यार, बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि अगली वीडियोस में आपको हेल्प मिलती रहे, ठीक है। आपको भाई काफ़ी अभी ये वीडियो बेसिक था, आपको काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियोस ला के देने वाला हूँ अभी, ठीक है। आईपीएल आने वाला तो आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट करवा के दूंगा, तो आप, आप हमारे साथ जुड़े रहिए बिल्कुल फ्री में। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में। आपका दिन शुभ।